हेलो फ्रेंड, आज हम इस वीडियो में सीखेंगे एम एस वर्ड की basic shortcut key, जो कि कंट्रोल के साथ होती है A to Z shortcut key, जिनका उपयोग हम अधिकतर करना जानते हैं। तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि बेसिक शॉर्टकट्स होते हैं, उनका यूज़ कैसे करते हैं। तो वीडियो में बने रहे अंत तक और वीडियो शुरू करते हैं। जैसे आप देखेंगे जो ये शॉर्टकट की होती है, इनका यूज़ कैसे करते हैं। तो यहाँ पर मैंने कीबोर्ड लिया है एम एस वर्ड में, और जिसमें कि आप देखेंगे ये कंट्रोल के साथ है, जैसे कि कंट्रोल ए से क्या होता है, कंट्रोल बी से क्या होता है और कंट्रोल सी से क्या होता है, इनका यूज़ कैसे करें। उसके साथ हम कंट्रोल पहले से ही प्रेस करेंगे, उसके बाद हम की प्रेस करेंगे, ठीक है, जैसे कि कंट्रोल ए। तो इस तरह हम शॉर्टकट की प्रेस करेंगे, इन शॉर्टकट की का यूज़ करेंगे और क्या कि किस तरह हम इन शॉर्टकट की का यूज़ करेंगे और कैसे करेंगे, ठीक है। करना है कंट्रोल को हमें दबाए हुए रखना है, उसके बाद हमें ए प्रेस करना है। तो अगर हम कंट्रोल को दबाए हुए रखेंगे उसके बाद ए दबाएँ तो यहाँ पर हमारी शॉर्टकट की यूज़ हो जाएगी, ठीक है। तो कंट्रोल ए से हम जो भी हमारी कमांड होगी, जैसे कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट होता है, तो कंट्रोल ए से हम ऑल सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। कंट्रोल के बाद हमें प्लस नहीं दबाना है, ए दबाना है। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, कंट्रोल को दबाए हुए रखना है, उसके बाद ए दबाना है। अगर हम कंट्रोल के बाद प्लस दबाएंगे फिर उसके बाद ए दबाएंगे तो ये नहीं यूज़ होगी। यहाँ पर मैं आपको ये प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। और आप देखेंगे मैंने पहले से एक पैसेज ले रखा है, तो यहाँ पर कंट्रोल ए से क्या होता है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कंट्रोल ए सेलेक्ट ऑल, पूरे टेक्स्ट को सेलेक्ट करने के लिए हम कंट्रोल ए बटन का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे अगर हमें इसे सेलेक्ट करना है, ऑल सेलेक्ट करना है, तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल को हमें दबाए हुए रखना है और उसके बाद हमें ए ए दबा देना है। तो जैसे हम कंट्रोल के बाद ए दबाएंगे तो यहाँ पर ये पूरा का पूरा जो हमने टेक्स्ट लिखा हुआ है वो यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से हम ऑल सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर हमें मैनुअली करना है, जैसे कि एक ही लाइन सेलेक्ट करनी है, तो उसके लिए हमें कंट्रोल ए बटन प्रेस नहीं करना है, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, जैसे कि हमें ये कर्सर यहाँ पर रखना है और उसके बाद हमें करना है और जहाँ से हमें सेलेक्ट करना है और उसके बाद हमें इस माउस से लेफ्ट क्लिक करना है और माउस को इस तरह से ड्रैग कर देना है। ड्रैग मीन्स से खींचना है, जैसे हम खींचेंगे तो वहाँ तक हमारा सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह भी हम सेलेक्ट कर सकते हैं। और अगर हमें पूरा सेलेक्ट करना है तो हम कंट्रोल ए बटन दबाएंगे, ठीक है। और कंट्रोल बटन को हमें दबाए हुए रखना है, उसके बाद हमें ए बटन दबाना है। जो भी हमने टेक्स्ट लिख रखा है वो यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। कंट्रोल प्लस बी से क्या होता है, बोल्ड। सेलेक्ट करे हुए टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए जो भी हमने यहाँ पर टेक्स्ट सेलेक्ट किया होगा उसे हमें बोल्ड करने के लिए कंट्रोल और बी बटन दबाना होगा। तो यहाँ पर मैं आपको एग्जाम्पल ही करके दिखाऊँगा इसे भी। तो यहाँ पर हमने जो पैसेज ले रखा है उसे हमें सेलेक्ट करके बोल्ड करना है कंट्रोल बी से, ठीक है। माउस से हम लेफ्ट क्लिक करेंगे और हमें इस तरह से राइट साइड को माउस को खींच देना है। जैसे हम खींचेंगे तो यहाँ पर हमारा जो भी टेक्स्ट होगा सेलेक्ट हो जाएगा पूरी तरह से और उसके बाद हम कंट्रोल बटन को दबाए हुए रखना है। उसके बाद हमें बी बटन को दबा देना है। जैसे हम बी बटन को दबाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कंट्रोल बी से हमारा जो भी हमारा टेक्स्ट लिखा है उसे यहाँ पर बोल्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो नीचे हम सेकंड पैसेज है वो यहाँ पर आप देखेंगे कि वो हल्का डार्क है और जो हमारा फर्स्ट पैसेज है जो हमने अभी सिलेक्ट करके बोल्ड करके है वो डार्क हो गया है। तो यह इस तरह ये बोल्ड हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। तो यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्टकट है कंट्रोल सी। कंट्रोल सी का मतलब होता है सिलेक्ट करे हुए टेक्स्ट को कॉपी करने के लिए, ठीक है। जो भी हमने टेक्स्ट को सिलेक्ट किया है उसे कॉपी करने के लिए हम कंट्रोल सी का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम चलते हैं फिर से और मैं यहाँ पर आपको करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे मैंने ये पैसेज ले रखा है और इसे मुझे कॉपी करना है, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, सिलेक्ट करे हुए टेक्स्ट को जो भी हमने यहाँ पर पहले हम टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे, माउस को आगे रखेंगे और इस तरह से खींचेंगे, ठीक है। राइट लेफ्ट बटन दबा के हम माउस को इस तरह खींचेंगे, ये पूरा यहाँ पर पैसेज सेलेक्ट हो गया है। और उसके बाद हम कंट्रोल दबाए हुए रखेंगे, उसके बाद सी दबा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कंट्रोल सी से हमारा ये जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर कॉपी हो गया है। अब इसे पेस्ट करना है हमें, ठीक है। तो अगर आपको पता कैसे चलेगा कि ये पेस्ट हुआ है या नहीं हुआ है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर पेस्ट का ऑप्शन दिखाई देगा फर्स्ट में, इसमें आपको क्लिक करना है और सेकंड यहाँ पर आपको मर्ज फॉर्मेट में क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं फर्स्ट यहाँ पर जाऊँगा और इसके बाद मैं यहाँ पर पेस्ट में जाऊँगा और यहाँ पर मैं इसे मर्ज फॉर्मेट में कर दूंगा, फॉर्मेटिंग में कर दूंगा। तो जैसे मैं मर्ज फॉर्मेटिंग में करूँगा तो ये पेस्ट हो जाएगा यहाँ पर। इसका मतलब ये जो भी हमारा टेक्स्ट होगा ये हमारा कॉपी हो गया था, ठीक है। तो यहाँ पर ये कॉपी हो गया, ठीक है। तो हमने सेलेक्ट किया और कंट्रोल सी से हमने इसे कॉपी किया और कंट्रोल बी से हमने यहाँ पर इसे पेस्ट कर दिया, ठीक है। ये इस तरह से हम पता कर सकते हैं। और चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। इसके बाद की शॉर्टकट की है control D font. Font window को ओपन करने के लिए कंट्रोल बटन को हम दबाए हुए रखेंगे और उसके बाद डी प्रेस करेंगे, डी बटन दबाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे फॉन्ट विंडो ओपन हो जाएगा, ठीक है। जो भी हमारा फॉन्ट विंडो होगा वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा। इसमें से हम अपने स्टाइल चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट का साइज चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं। कंट्रोल डी से फॉन्ट विंडो ओपन करेंगे एम एस वर्ड में, ठीक है।
और इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। कंट्रोल ई सेंटर टेक्स्ट को सेंटर में लाने के लिए कंट्रोल डी का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो चलते हैं एग्जाम्पल की ओर। तो यहाँ पर मैं आपको इसे करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आप देख इवन ऑन अनदर डिवाइस, इसे मैं यहाँ पर से सिलेक्ट किया है मैंने, यहाँ पर इसे मैंने कॉपी करके यहाँ पर मैंने इसे लिख लिया है। अब मैं इसे क्या करूँगा, इसे मैं सिलेक्ट करूँगा इस तरह से, और सिलेक्ट करने के बाद मैं कंट्रोल और ई बटन प्रेस कर दूंगा, ठीक है। कंट्रोल मैंने दबाए हुए रखा, उसके बाद मैंने ई बटन प्रेस किया। तो यहाँ पर आप देखेंगे कंट्रोल ई से हम जो भी हमारा टेक्स्ट होगा उसे हम मिडिल में कर सकते हैं। अगर आप दे, आपने देखा होगा कि ये जो टेक्स्ट होगा ये स्टार्टिंग में था और हमने इसे मिडिल में कर दिया। कंट्रोल ई से हम जो टेक्स्ट होगा उसे सेंटर में करेंगे, मतलब मिडिल में करेंगे, ठीक है, मिडिल अलाइन में करेंगे। कंट्रोल ई का हम इस तरह यूज चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। कंट्रोल एफ फाइंड किसी वर्ड को फाइंड या खोजने के लिए, ठीक है, किसी वर्ड को खोजने के लिए हम कंट्रोल एफ बटन का यूज़ करते हैं। पर इस पैसेज में एक वर्ड एंड है, ठीक है, इसे हमें फाइंड करना है, मतलब इसे खोजना है, तो इसके लिए हम कंट्रोल एफ बटन का यूज़ करेंगे। कंट्रोल दबाए हुए रखूँगा, उसके बाद मैं एफ बटन दबाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ तो यहाँ पर लिखा हुआ आएगा नेविगेशन, और इसे हम यहाँ पर डिलीट करेंगे और यहाँ पर हम लिख देंगे जो हमने वर्ड खोजना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने वर्ड खोजना है क्या, एंड। तो मुझे पता नहीं है कि इस पैसेज में कोई एंड वर्ड है, ठीक है। तो हम मुझे ये खोजना है, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, लिख दूंगा एंड और एंटर प्रेस करूँगा, ठीक है। जहाँ पर ये एंड होगा वहाँ पर आप देखेंगे देखेंगे येलो कलर से यहाँ पर हाईलाइट दिखाया गया। सभी पैसेजों में जो भी एंड होंगे वो यहाँ पर येलो कलर से हाईलाइट होंगे, ठीक है। तो इस तरह हम कंट्रोल एफ बटन का यूज़ करेंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। तो यहाँ पर आप देखेंगे कंट्रोल जी, गो टू किसी लाइन या पेज पर डायरेक्ट जाने के लिए हम गो टू कंट्रोल जी का यूज़ करते हैं। गो टू टैब में हम चले जाते हैं। इसे मैं समझाता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे एक पेज ये है और इसके बाद मैंने यहाँ पर एंटर किया तो यहाँ पर आप देखेंगे ये दूसरा पेज है, ठीक है। अगर मुझे दूसरे पेज में डायरेक्टली जाना है तो मैं कंट्रोल जी का यूज़ करूँगा। तो यहाँ पर मैं कंट्रोल जी प्रेस करूँगा। तो जैसे मैं कंट्रोल जी प्रेस करूँगा तो यहाँ गो टू what में यहाँ पर पेज को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर पेज नंबर टू कर दूंगा और यहाँ से मुझे गो टू कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर मैं सेकंड पेज में चले गया हूँ, जबकि पहला पेज ये है और इसके बाद दूसरा पेज यहाँ पर है। दूसरे पेज में जाने के लिए डायरेक्ट किसी पेज या फिर किसी किसी लाइन या पेज पर जाने के लिए डायरेक्टली हम कंट्रोल जी का यूज़ करते हैं। और चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। Control H, control H replace, किसी वर्ड को रिप्लेस करने के लिए हम कंट्रोल एच का यूज़ करते हैं। तो आइए इसे भी समझाता हूँ। तो यहाँ पर मैं कंट्रोल एच प्रेस करूँगा जैसे ही, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि किसी भी हम वर्ड को रिप्लेस करने के लिए हम कंट्रोल एच का यूज़ करते हैं। जैसे कि आप देख रहे होंगे इस पैराग्राफ में आप देखेंगे जैसे कि वीडियो है, इसे इसे मुझे रिप्लेस करके वीडियोस में रिप्लेस करना है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, कंट्रोल, जैसे मैं कंट्रोल एच प्रेस करूँगा तो यहाँ पर रिप्लेस का विंडो ओपन होगा, फाइंड एंड रिप्लेस का। तो यहाँ पर मैं फाइंड में वीडियो लिख दूँगा और रिप्लेस में जितने भी मतलब यहाँ पर वीडियो वर्ड होगा वो यहाँ पर वीडियोस में रिप्लेस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं वीडियोस लिख दूँगा, रिप्लेस करके वीडियोस में रिप्लेस करना है। तो मैं रिप्लेस ऑल में करूँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो भी जो भी वर्ड यहाँ पर वीडियो थे वो यहाँ पर वीडियोस में रिप्लेस हो चुके हैं। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। इसके बाद आप शॉर्टकट की देखेंगे control I, control plus I italic text को इटैलिक करने के लिए। तो यहाँ पर आप सोचोगे कि इटैलिक का मतलब क्या होता है। इटैलिक का मतलब होता है कि कोई भी हम टेक्स्ट जो हमने लिखा है उसे हमें टेढ़ा करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको करके बताता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे जैसे फर्स्ट पैराग्राफ है मैंने इसे सिलेक्ट किया है, तो यहाँ पर आप सिलेक्ट करना आपको पहले ही पता हो गया है कि हम कैसे सिलेक्ट करते हैं। और उसके बाद हमें कंट्रोल आई बटन प्रेस कर देना है। जैसे हम प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे जो ये हमारा सेकंड पैसेज है वो सीधा है एकदम से, जो हमने उसके टैक्स है वो सीधे लिखे हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे फर्स्ट जो पैसेज है उसके जो वर्ड हैं वो यहाँ पर टेढ़े दिखाई देंगे आपको, ठीक है। तो इस तो कंट्रोल आई का हम इस तरह से यूज़ करते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर।
Control J justify.
Text को जस्टिफाई करने के लिए जस्ट, तो यहाँ पर मैं जस्टिफाई आपको करके बताता हूँ कि कैसे हम जस्टिफाई करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे इस पैसेज को देखेंगे कि ये जो पैसेज है उसका इस साइड थोड़ी खाली ज़्यादा है, इसके बाद जो खाली है उसका कम है। और यहाँ पर आप देखेंगे पैसेज का जो लाइन है वो सीधी नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करेंगे जो मैंने आपको पहले भी बता दिया है, और कंट्रोल जे प्रेस कर देंगे। जैसे मैं कंट्रोल जे प्रेस करूँगा तो आप देखेंगे जो इसके लाइन है वो इसकी लाइन है वो बराबर आ जाएगी पैसेज की। और यहाँ पर आप देखेंगे कि ये लाइन हाफ होगी, तो आप सोचोगे कि ये लाइन पूरी क्यों नहीं हुई। तो इसका कारण ये है कि क्योंकि ये पैसेज की लाइन है और ये यहाँ पर ही एंड हुई है, ठीक है। तो इस तरह से हम कंट्रोल जे का यूज़ करते हैं, कंट्रोल जे से हम जस्टिफाई करते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्टकट की control plus K, control plus K से हम हाइपरलिंक करते हैं, कंट्रोल के हाइपरलिंक इंसर्ट हाइपरलिंक जाने के लिए। तो कंट्रोल के से हम किसी फ़ोटो या किसी वीडियो को हाइपरलिंक करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको करके बताता हूँ। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पर मैंने कंट्रोल के प्रेस किया तो यहाँ पर आप देखेंगे इंसर्ट हाइपरलिंक आ जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे कि कोई भी लिंक इंसर्ट करना है, जैसे फोटो या वीडियो में डायरेक्टली जाना है, तो हम यहाँ पर हाइपरलिंक का यूज़ करते हैं। हाइपरलिंक पर हमें यहाँ पर एग्जिटिंग फाइल और वेब पेज सेलेक्ट करना है और यहाँ पर करंट फोल्डर, और जिस फोल्डर में हमारी फ़ोटो या वीडियो होती है उसे हमें यहाँ पर से सिलेक्ट करना होता है। और सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर से उसे यहाँ पर से सिलेक्ट करके ओके कर लेते हैं। तो इस तरह से हम हाइपरलिंक करते हैं। कंट्रोल के का हम इस तरह यूज़ करते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर।
यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्टकट की है control plus L, left align text को लेफ्ट में लाने के लिए। जो भी हमारा टेक्स्ट होता है उसे हम लेफ्ट में कैसे लाते हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर राइट में है। अगर उसे मैं लेफ्ट में लाऊंगा तो उसके लिए मैं मुझे कंट्रोल एल बटन प्रेस करना होगा। तो यहाँ पर तो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर मिडिल में है, मतलब सेंटर में है। इसे लेफ्ट अलाइन में लाने के लिए मुझे इसे सेलेक्ट करना होगा और सेलेक्ट करने के बाद हम कंट्रोल एल प्रेस करेंगे, आप देखेंगे लेफ्ट अलाइन में आ जाएगा। तो इस तरह से हम कंट्रोल एल का यूज़ करते हैं और चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। तो यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल एम इंडेंट, इंडेंट को बढ़ाने के लिए, ठीक, किसी इंडेंट को मिडिल में लाने के लिए, ठीक है, मतलब कोई भी इंडेंट होगा तो उसे हम मिडिल में कैसे लाएंगे मैं आपको करके दिखाऊंगा। जैसे कि आप देखेंगे पैसेज है, मैंने इसे सेलेक्ट किया है और मैं कंट्रोल एम बटन प्रेस करूंगा तो ये आप देखेंगे जो इसका इंडेंट होगा, जो लाइन होगी वो यहाँ पर मिडिल में आ जाएगी, जो स्टार्टिंग लाइन होगी वो मिडिल में आ जाएगी। और जैसे जैसे हम कंट्रोल एम प्रेस करते रहेंगे ये मिडिल में आते रहेगा। अधिकतर हमें क्या करना पड़ता है, जैसे कि कोई बुक होती है उसमें दोनों साइड टेक्स्ट लिखा होता है तो वो मिडिल में होता है अधिकतर, तो कंट्रोल एम का हम इस तरह से यूज़ करते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्टकट की है control N new file open करने के लिए, ठीक है, करके दिखाता हूँ। कंट्रोल एन जैसे हम प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि न्यू फाइल ओपन हो जाती है, ठीक है। तो वो पहली फाइल थी और कंट्रोल एन जैसे हम प्रेस करेंगे तो न्यू फाइल आ जाएगी। तो कंट्रोल एन का हम इस तरह से यूज़ करते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस ओ ओपन, किसी फाइल को खोलने के लिए, ठीक है। तो कंट्रोल ओ का हम इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि हमें कोई भी पुरानी फाइल हमें खोलनी होगी तो कंट्रोल ओ का हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो मैं आपको करके दिखाता हूँ कंट्रोल ओ का हम किस तरह से यूज़ करते हैं। जैसे मैं कंट्रोल ओ प्रेस करूँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे ओपन का एक पूरा विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे जो भी हमारी पुरानी फाइल का नेम होगा वो यहाँ पर आ जाएगा और हम यहाँ पर से कोई भी फाइल ले सकते हैं। कंट्रोल ओ का हम इस तरह से यूज़ करते हैं, कोई भी फाइल खोलने के लिए हम कंट्रोल ओ का यूज़ करते हैं शॉर्टकट की का, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल पी, प्रिंट डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए, ठीक है। कोई भी डॉक्यूमेंट को हमें प्रिंट करने के लिए कंट्रोल पी का यूज़ करते हैं। जैसे कि आप देख रहे होंगे ये एक डॉक्यूमेंट है, मान लीजिए कि ये एक डॉक्यूमेंट है, तो इसे प्रिंट करने के लिए हम कंट्रोल हम कंट्रोल पी का यूज़ करेंगे। यहाँ पर हम कंट्रोल पी जैसे ही प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर ये प्रिंट बॉक्स में आ जाएगा और ये यहाँ पर ये पेज पूरा सेलेक्ट हो जाएगा, क्योंकि हमने दो पेज ले रखे थे पर दोनों पेज आ जाएंगे। तो यहाँ पर हम कंट्रोल पी का हम इस तरह से यूज़ करते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल आर. जैसे कंट्रोल आर राइट अलाइन किसी को राइट में लाने के लिए, ठीक है। कंट्रोल आर का हम इसलिए यूज़ करते हैं जो भी हमारा टेक्स्ट मिडिल में हो या फिर लेफ्ट अलाइन में हो तो उसे हम राइट अलाइन में लाने के लिए कंट्रोल आर का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको करके बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे हमारा जो ये टेक्स्ट है वो यहाँ पर लेफ्ट अलाइन में है, अलाइन सीधी रेखा में, और हमें इसे है तो यहाँ पर से स्टार्ट होगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसे पूरा सिलेक्ट करेंगे और कंट्रोल आर बटन प्रेस कर देंगे। जैसे हम यूज़ करेंगे तो आप देखेंगे कि जो इसका अलाइन था वो यहाँ पर राइट में चला गया, जबकि इसका अलाइन लेफ्ट में था, ठीक है। वीडियो जो भी हमारा यहाँ पर स्टार्टिंग पॉइंट था वो यहाँ पर से हमारा जो यहाँ पर से था लेफ्ट में था वो यहाँ पर ये यहाँ पर से आ गया। तो यहाँ पर ये कंट्रोल आर से हम लेफ्ट अलाइन में कर सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। तो यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल एस। कंट्रोल एस का यूज़ करना आप अधिकतर जानते होंगे अगर आपने एम एस वर्ड यूज़ किया है तो। अगर आपने तो कंट्रोल एस से हम सेव करते हैं किसी भी डॉक्यूमेंट को, हमें सेव करने के लिए कंट्रोल एस का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको करके बताता हूँ। जैसे कि आप देखेंगे कि मैंने ये डॉक्यूमेंट पहले से ही सेव कर रखा है, ठीक है। अगर आ, हमें कोई भी डॉक्यूमेंट सेव करना है, जैसे कि मैं आपको तो आपको मैं करके दिखाऊंगा। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर एक न्यू पेज है, इसे सेव करने के लिए कंट्रोल एस जैसे प्रेस करूँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे सेव एज का यहाँ पर डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। तो सेव एज आएगा यहाँ पर हेडिंग में, और यहाँ पर हम फाइल जो भी हमारी फाइल होगी, डॉक्यूमेंट होगा, वो डॉक्यूमेंट्स में भी सेव कर सकते हैं या डेस्कटॉप में भी सेव कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर से हम इसमें डॉक्यूमेंट में क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर सेव एज का विंडो आएगा और यहाँ पर हम अपने डॉक्यूमेंट का नेम दे सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्टकट की है control T, hanging indent, hanging indent create करने के लिए, ठीक है। तो, तो यहाँ पर आप देखेंगे हैंगिंग इंडेंट में आपको करके बताता हूँ। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पर आप देखेंगे जो ये हमारा पैसेज है या टेक्स्ट है उसे मैंने पूरा सिलेक्ट किया है। सिलेक्ट करने के बाद मैं कंट्रोल टी बटन प्रेस करूँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे हैंगिंग इंडेंट में आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से हम प्रेस करते जाएंगे तो ये हैंगिंग इंडेंट में आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम हैंगिंग इंडेंट क्रिएट कर सकते हैं कंट्रोल टी से। इस तरह हम कंट्रोल टी का यूज़ कर, तो चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। तो यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल यू अंडरलाइन, टेक्स्ट को अंडरलाइन करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे यू का हम इसलिए यूज़ करते हैं किसी भी टेक्स्ट के नीचे अंडरलाइन करने के लिए। तो यहाँ पर मैं आपको करके बताता हूँ। जैसे कि आप देखेंगे ये जो हमारा पैसेज है इसे मैंने पूरा सिलेक्ट किया और सिलेक्ट करने के बाद मैं कंट्रोल यू बटन प्रेस करूँगा तो आप देखेंगे इसके नीचे एक पूरे टेक्स्ट के नीचे एक अंडरलाइन आ गई है। तो ये इस तरह हम कंट्रोल यू का यूज़ करते हैं और चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। तो यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल वी. किसी भी टेक्स्ट को अगर हमने कॉपी या कट किया है तो हम उसे कंट्रोल वी से पेस्ट कर सकते हैं। करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि मैं इस पूरे इसे सिलेक्ट करूँगा, सिलेक्ट करने के बाद मैं इसे कंट्रोल सी से कॉपी कर लूँगा, ठीक है। और यहाँ पर मैं कंट्रोल वी प्रेस करूँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे जो हमने टेक्स्ट कॉपी किया था वो यहाँ पर हम कंट्रोल we से पेस्ट कर सकते हैं। तो इस तरह हम कंट्रोल we का यूज़ करते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल डब्लू। क्लोज। किसी भी विंडो को बंद करने के लिए हम कंट्रोल डब्लू का यूज़ करते हैं। तो आपको मैं ये करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये विंडो ओपन है, इसे मैं कंट्रोल डब्लू प्रेस करूँगा तो ये विंडो ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर एक आ, अगर मुझे इसे सेव करना होगा तो मैं यहाँ पर सेव करूँगा, अगर नहीं करना होगा तो डोंट सेव या फिर कैंसिल कर सकता हूँ, ठीक है। तो इस तरह हम कंट्रोल डब्लू का यूज़ करते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्टकट की है control X, control plus X cut के टेक्स्ट को कट करने के लिए, ठीक है। अगर हम किसी टेक्स्ट को कट करते हैं तो कंट्रोल एक्स का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे इस टेक्स्ट को अगर मुझे कट करना है तो मैं इस तरह से सिलेक्ट करूँगा और सिलेक्ट करने के बाद मैं कंट्रोल एक्स प्रेस करूँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे वो टेक्स्ट जो मैंने लिखा था वो यहाँ पर कट हो चुका है और यहाँ पर मैं कंट्रोल we से पेस्ट भी कर सकता हूँ, ठीक है। तो इस तरह हम कंट्रोल एक्स और कंट्रोल we का यूज़ करते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। यहाँ पर नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल वाई रीडू। रीडू करने के लिए, ठीक है, टेक्स्ट लिखा हुआ है या फिर कोई फॉर्मेटिंग यूज़ की है उसे दोबारा रिपीट करने के लिए हम कंट्रोल वाई का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे जैसे मैंने इस पूरे पैसेज को सिलेक्ट किया है और मैं यहाँ पर कंट्रोल बी से इसे बोल्ड कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं सेकंड पैसेज में जाता हूँ और मैंने इसे इस तरह से सिलेक्ट कर लिया और मैं यहाँ पर कंट्रोल वाई प्रेस करूँगा तो आप देखेंगे दूसरी लाइन भी बोल्ड हो जाए। कंट्रोल वाई से हम जो भी रिपीट एक्शन कर सकते हैं, ठीक है, जो भी हमने पहले यूज़ किया था फॉर्मेट टेक्स्ट में या फिर दूसरे टेक्स्ट में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो कंट्रोल वाई का हम इस तरह से यूज़ करते हैं और चलते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर। तो नेक्स्ट शॉर्टकट की है control plus Z undo, undo करने के लिए, ठीक है। तो अंडू करने का मतलब ये है कि जो भी हमने टेक्स्ट लिखा है उससे अगर हमने डिलीट कर दिया है या फिर काट दिया है उसे दोबारा लाने के लिए हम कंट्रोल जेड का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आपको एक करके दिखाऊंगा। यहाँ पर आप देखेंगे मैं इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करता हूँ और मैं यहाँ पर इसे डिलीट बटन से डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे वो टेक्स्ट यहाँ पर डिलीट हो चुका है, जो मैंने पहला पैसेज लिया था या टेक्स्ट लिखा था वो यहाँ पर डिलीट हो चुका है। और मैं कंट्रोल जेड प्रेस करूँगा तो आप देखेंगे वही टेक्स्ट यहाँ पर दोबारा आ जाएगा, ठीक है, जो मैंने अभी डिलीट किया था। तो कंट्रोल जेड का हम इस तरह से यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हमारी कंप्यूटर की basic A to Z shortcut key complete हो चुकी है जो कंट्रोल के साथ थी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।